नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे DELED exam 2022 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 6 जून 2022 की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की ब्रेकिंग न्यूज़। एक बात और इस वीडियो में देखेंगे कि DELED में एडमिशन 2022 के लिए कब से शुरू होंगे और किन किन बच्चों को एडमिशन का मौका मिलेगा, पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे। लेकिन इस समय की एक और बड़ी अपडेट पहले हम आपके सामने रखें। यूपी टेट का प्रमाण पत्र जारी करने पर रोक लगने से बीएड के खेमे में मची खलबली, DELED वाले कर रहे हैं मजबूत पैरवी। अब इस तारीख को फैसला आने की उम्मीद है। जी हाँ दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। मामला हाई कोर्ट में है। अगर बीएड के छात्रों को बाहर कर दिया गया तब तो भैया DELED छात्रों की बल्ले बल्ले है और आने वाले समय में आपको नौकरी आसानी से मिल जाएगी। तो गाइस, बीएड बाहर होने से आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा होने वाला है। पूरी अपडेट इस वीडियो में हम देखेंगे। एक और बड़ी खबर आपके सामने रख दें, बीएड करने वालों का प्रधानमंत्री से आग्रह है, प्राथमिक शिक्षक के लिए उन्हें दे एलिजिबिलिटी। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं भैया पीएम से आग्रह किया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, पूरी खबर हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं भैया सोशल मीडिया पर ट्विटर के माध्यम से यहाँ ट्वीट भी किया गया। एक और बड़ी खबर देखेंगे, दो वर्ष से कम अंतराल पर भी दूसरे बच्चे पर मिलेगा 180 दिन का मातृत्व अवकाश। जी हाँ दोस्तों, ये बड़ी खबर हम आपके सामने रखेंगे। शिक्षिका अल्फिया अफजाल की याचिका पर हाई कोर्ट का फैसला। जी हाँ दोस्तों, बिजनौर से अपडेट निकल कर आई एक बड़ी खबर है जो कि हम आपके सामने रखने वाले हैं। तो गाइस देखिए, बच्चों ने भैया मोदी जी से क्या आग्रह किया था, इस अपडेट को हम इस वीडियो में देखेंगे। लेकिन ये बड़ी खबर पहले हम आपके सामने रख रहे हैं, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा। अगर आप लोग इस साल DELED में एडमिशन लेने का सोच रहे हैं तो भैया अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को बता दीजिए। अभी तो DELED करना एक बेहतर विकल्प है, बीएड से बेहतर विकल्प DELED है, क्योंकि बीएड के छात्र मानसिक तौर पर परेशान हैं कि भैया आने वाले प्राथमिक शिक्षक भर्ती में हमें मौका मिल पाएगा या हम बाहर होंगे। तो इस खबर को आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। अपडेट कहाँ से आ रही जरा देखिए। बीएड वालों के लिए यूपी टेट 2021 का प्रमाण पत्र जारी करने पर हाई कोर्ट की रोक बरकरार रहने से बीएड खेमे में खलबली मच गई है। DELED वाले अपना पक्ष मजबूती से रख रहे हैं क्योंकि कुछ राज्यों ने बीएड को प्राइमरी से बाहर कर दिया है। अब देखना यह है कि कोर्ट में राज्य सरकार क्या पक्ष रखती है। जानिए क्या हुआ था विगत की सुनवाई में। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यूपी टेट पास करने वाले बीएड डिग्री धारकों को पात्रता प्रमाण पत्र जारी करने पर पहले से लगाई रोक बरकरार रखी है। कोर्ट ने मामले में स्थगन आदेश को बढ़ाते हुए एनसीटीई को 14 जुलाई तक जवाब दाखिल करने को कहा है। यह आदेश न्यायमूर्ति सिद्धार्थ ने प्रतीक मिश्रा व चार अन्य की याचिका पर सुनवाई करते हुए दिया है। मंगलवार को सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से कहा गया कि एनसीटीई जब तक नोटिफिकेशन जारी नहीं करेगी वह कुछ नहीं कर सकती है। तो कोर्ट ने एनसीटीई को नोटिस जारी करते हुए जवाब दाखिल करने को कहा है। मामले की सुनवाई अब जुलाई में होगी। याची पक्ष की ओर से अधिवक्ता तान्या पांडे ने तर्क दिया कि मामले में यूपी सरकार और एनसीटीई दोनों बच रहे हैं, वे स्थिति को स्पष्ट नहीं कर रहे हैं।
याची पक्ष का तर्क था कि राजस्थान हाई कोर्ट ने NCT national council for teacher education के 28 जून 2018 के उस आदेश को रद्द कर दिया है, जिसमें बीएड डिग्री धारकों को भी प्राथमिक स्कूलों में पढ़ाने के लिए पात्र माना गया है। तो गाइस, ये बड़ी खबर है, राजस्थान हाई कोर्ट से अगर कोई फैसला आता है तो वो उत्तर प्रदेश में भी मान्य हो जाएगा। कहा गया जब नोटिफिकेशन ही रद्द कर दिया गया तो बीएड डिग्री धारक प्राथमिक स्कूलों में पढ़ाने के पात्र नहीं रहे। लिहाजा टेट 2021 पास करने वाले बीएड डिग्री धारकों को पात्रता प्रमाण पत्र न जारी किया जाए। कोर्ट ने तथ्यों और परिस्थितियों को देखते हुए टेट 2021 में क्वालिफाई करने वाले बीएड डिग्री धारकों को पात्रता प्रमाण पत्र अगली सुनवाई तक न जारी करने का आदेश दिया था। साथ ही परीक्षा नियामक प्राधिकारी से भी जानकारी मांगी थी, मतलब pnp से। यूपी बीएड छात्र संघ लीगल टीम, जी हाँ दोस्तों, बीएड के छात्र भी भैया पूरी जोर लगा रहे हैं। अगर आप DELED छात्रों में एकता है तो वीडियो को शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक पर, ठीक है। नहीं तो अगर बीएड को मौका मिल गया प्राथमिक शिक्षक भर्ती में तो फिर नौकरी पाना आपके लिए आसान नहीं होगा। अगर आप चाहते हैं सबूत देखना तो सबूत आप देख सकते हैं। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में अगर बीएड के छात्रों को मौका ना मिलता तो DELED के अड़तीस हज़ार छः सौ दस जितने बच्चों ने सुपर टेट पास किया था सभी सौ परसेंट बच्चों को नौकरी मिल जाती। लेकिन उनहत्तर हज़ार भर्ती में बीएड पास करने वाले छात्रों की संख्या सत्तानवे हज़ार से ज़्यादा थी। तो सिंपल सी बात आप समझ रहे होंगे कि भैया नौकरी पाना है तो अगर बीएड बाहर हुआ तो फायदा बहुत ही बड़े स्तर पर DELED छात्रों को मिलेगा, जो कि अपडेट हम आपके सामने रख रहे हैं। ठीक है, एक बात और आप बता दें, उनहत्तर हज़ार भर्ती में ओबीसी कैटेगरी और sc कैटेगरी में आरक्षण का घोटाला देखने को मिला था। ठीक है, अगर आपने नहीं देखा वीडियो को तो वीडियो को देखते रहिए हमारी और समझते रहिए। सोचिए ओबीसी कैटेगरी में पास होने वाले छात्रों की संख्या चौरासी हज़ार से ज़्यादा थी। अगर ओबीसी कैटेगरी में आरक्षण का घोटाला हुआ, sc कैटेगरी में आरक्षण का घोटाला हुआ तो फ़ायदा किसको हुआ? फ़ायदा हुआ जनरल कैटेगरी के बच्चों को। देखिए, एक सिंपल सा रूल होता है, अगर ओबीसी कैटेगरी का बच्चा एक अच्छी मेरिट लाता है, एक अच्छा स्कोर करता है, तो वो जनरल की सीट पर, मतलब अनारक्षित की सीट पर वो नौकरी पा जाता है। ठीक है, तो यही दोस्तों मामला फंसा था ओवरलैपिंग का। बाद में आरक्षण घोटाला सामने आता है, लेकिन अभी तक बच्चों को नियुक्ति पत्र नहीं मिल पाया। तो ये रहा हमारा उत्तर प्रदेश, जहां पर छात्रों के साथ एक बहुत ही बड़ी नाइंसाफी देखने को मिली। मामला फिलहाल कोर्ट में विचाराधीन है। तो ये भी बड़ी खबर आपने देख लिया। अब जरा देखिए बीएड के छात्र क्या, तो दोस्तों देखते हैं पूरी अपडेट कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, कांग्रेस शासित प्रदेश राजस्थान ने देश के एक करोड़ से अधिक बीएड डिग्री धारकों का भविष्य राजस्थान हाई कोर्ट के एक फैसले के बाद खतरे में डाल दिया है। आपसे निवेदन है कि बीएड डिग्री धारकों को 28 जून 2018 के गजट, जिसमें आपकी सरकार में बीएड को प्राथमिक में शामिल किया गया था, उस गजट को बचाने के लिए 14 जुलाई को इलाहाबाद हाई कोर्ट और 19 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट में एनसीटी और एमएचआरडी बीएड की पैरवी करवाएँ ताकि देश के एक करोड़ से अधिक बीएड डिग्री धारकों को न्याय मिल सके। तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं कि बीएड के बच्चे भैया पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन एक बात और आपको बता दें, बीएड करने वाले छात्रों को टीजीटी में मौका मिलता है, एलटी ग्रेड की वैकेंसियों में मौका मिलता है, ठीक है, जहां पर DELED छात्रों को मौका नहीं मिलता। तो अब DELED के बच्चे हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं, तो ये आपके साथ गलत बात है गाइस, इसको याद रखिएगा, नहीं तो कल बीएड के बच्चों को तो नौकरी मिल जाएगी, आपको क्या होगा, आपको तो नौकरी नहीं मिल पाएगी ना। अगर बात करें नई शिक्षक भर्ती की तो उसकी क्या अपडेट है, जरा इसको भी आप लोग यहाँ पर समझ लीजिए, ठीक है, क्योंकि नई भर्ती के इंतजार में हजारों बच्चे हैं। जरा देखिए, इस वर्ष भी प्राथमिक में शिक्षक भर्ती क्यों नहीं, जरा समझिए। चुनाव से पूर्व नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती और शिक्षक छात्र अनुपात के जिस कमेटी का गठन किया गया है उसकी रिपोर्ट वही है जो आप सभी ने कुछ दिन पूर्व विधानसभा के पटल पर देखा। बेसिक शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने बड़ी चतुराई से शिक्षक छात्र अनुपात को बराबर कर दिए तथा बेसिक विभाग ने अपने मकसद में कामयाब रहा। अब विपक्ष या कोई भी संगठन शिक्षक भर्ती की मांग करेगा तो सरकार का एक ही जवाब आएगा कि हमारे पास शिक्षक छात्र अनुपात बराबर है। यहाँ ठीक है, शिक्षक सरप्लस हैं। अब बड़ा सवाल, क्या शिक्षक भर्ती में बेसिक में आएगी? तो साथियों, बेसिक का इतिहास ही रहा है कि बिना संघर्ष, त्याग, साहस और सही रणनीति से भर्ती नहीं आती। हाँ, बस उनहत्तर हज़ार जैसी बड़ी भर्ती ने हम सबके लिए आगे का मार्ग बंद कर दिया, इसमें कोई शक नहीं। साथियों, समझने वाली बात यह है कि सरकार बेसिक में भर्ती देने की मंशा बिल्कुल नहीं है। आप सभी ने पूर्व बेसिक शिक्षा मंत्री जी का बयान सुन ही लिया होगा, जिसमें उन्होंने कई बार शिक्षक छात्र अनुपात और वेतन देना पड़ता है का हवाला दिया था। वही हाल वर्तमान मंत्री जी का भी है। साथियों, एक ही रास्ता है कि हम सभी एकजुटता के साथ सरकार के समक्ष अपनी बेबसी, लाचारी, परेशानियों, बेरोजगारियों को कितना समझा पाए, वही अंतिम और बेहतर विकल्प है। माननीय मुख्यमंत्री जी और माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी के कानों तक हमारी समस्याओं को बेहतर और प्रभावशाली ढंग से पहुंचाना आवश्यक है। हमें न पक्ष के रूप में कार्य करना है, न विपक्ष में। हमें एक सक्रिय बेरोजगार के रूप में प्रशिक्षितों के बेरोजगार की लड़ाई लड़ना है। तो गाइस, आप समझ गए होंगे कि नौकरी भैया इतनी आसानी से नहीं आती। तो जो बच्चे फेल हैं, जल्द से जल्द रिजल्ट आए और आप लोग पास हो जाएं, क्योंकि वैकेंसी बार बार नहीं आती। अगर आपको मौका नहीं मिल पाया तो अगला मौका कब मिलेगा भगवान जाने। इसीलिए दोस्त, यूपी टेट, सी टेट और सुपर टेट की तैयारी आप बेहतर तरीके से करिए, लापरवाही की कोई गुंजाइश ना हो, क्योंकि वैकेंसी बार बार नहीं आती। अगर आप वैकेंसी से छूट गए तो नौकरी का भूल जाइए। बाकी जो भी अपडेट आएगी फेल छात्रों के लिए हर एक खबर हम आप तक पहुंचाएंगे। स्कॉलरशिप स्टेटस कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है। हर एक अपडेट 2021 बैच हो, 19 हो या 2022 का जो नया बैच एडमिशन के लिए आने वाला है, हर एक अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए stay connected, have a nice.